कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने केंद्र की Modi Sarkar पर एक बार फिर से हमला बोला है। Rahul Gandhi ने पंजाब और कुछ अन्य जगहों पर भीड़ द्वारा पीट पीट कर कथित तौर पर मार डालने की हालिया घटनाओं को लेकर Modi Sarkar को अपने निशाने पर लिया है। इसके लिए सांसद राहुल ने TWITTER का सहारा लिया है। तो क्या बोले Rahul Gandhi, देखिए खास रिपोर्ट में। Rahul Gandhi Modi Sarkar को अपने निशाने पर लेने का कोई मौका नहीं छोड़ते और जनता को हो रही दिक्कतों को उजागर करते रहते हैं। उसी कड़ी में अब देश में लगातार बढ़ रहे लिंचिंग के मामलों को लेकर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष ने Modi Sarkar को अपने निशाने पर ले लिया है। Rahul Gandhi ने ट्वीट किया, 2014 से पहले लिंचिंग शब्द सुनने में भी नहीं आता था, धन्यवाद मोदी जी। अपने ट्वीट के साथ Rahul Gandhi ने हैशटैग धन्यवाद मोदी जी भी लिखा, जिससे जाहिर है कि इस सब का जिम्मेदार विपक्ष Modi Sarkar को मानता है। गौरतलब है कि बीते रविवार को पंजाब के कपूरथला के निजामपुर गांव में एक गुरुद्वारा में सिख धर्म के निशान साहिब का अनादर करने के आरोप में एक अज्ञात व्यक्ति को भीड़ ने पीट पीट कर कथित तौर पर मार डाला। इससे पहले अमृतसर के स्वर्ण मंदिर में शनिवार को कथित बेअदबी को लेकर भीड़ ने एक अन्य व्यक्ति की पीट पीट कर कथित तौर पर जान ले ली थी। लगातार दो घटनाओं के बाद पंजाब में माहौल गरमाया हुआ है। इससे पहले भी देश के अलग-अलग हिस्सों से लिंचिंग की घटनाएं सामने आती रही हैं। अब Rahul Gandhi के आरोप पर बीजेपी आईटी सेल के प्रमुख अमित मालवीय ने पलटवार करते हुए कांग्रेस पर ही गंभीर आरोप लगा दिए और इन आरोपों से बीजेपी की बौखलाहट साफ नजर आ रही है। यानी पंजाब में हुई घटना अब राजनीतिक मोड़ लेती नजर आ रही है और इस पर राजनीति शुरू हो गई है। ऐसे में देखना होगा कि ये मामला कितना और गर्माता है। db live ki report.